तुम्हें संस्कृत आर्यों से पढ़नी है, मगर पेन जो है ना वो आर्यों का इस्तेमाल करना है, चश्मा आर्यों का इस्तेमाल करना है, मोबाइल आर्यों का इस्तेमाल करना है, जहाज आर्यों का बनाया हुआ इस्तेमाल करना है, ट्रेन आर्यों की बनाई हुई इस्तेमाल करनी है। क्या मजाक है ये! मैंने बताया ना, अगर आपने किसी को प्रताड़ित करना है उसका ये बहाना है।
आप देख रहे हैं Samyak India TV.
जय भीम साथियों, Samyak India TV में आप सभी का स्वागत है। और एक विषय है, महत्वपूर्ण विषय है कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में संस्कृत के प्रोफेसर जो कि मुस्लिम धर्म से नाता रखते थे, मुसलमान थे, उनके विद्यार्थियों ने उनसे संस्कृत पढ़ने के लिए मना कर दिया। तो इसी विषय पे हम चर्चा करते हैं। बौद्धाचार्य Shanti Swaroop bauddh जी से मौजूद हैं उनके निवास स्थान सम्यक प्रकाशन। मैं स्वागत करता हूं Samyak India TV में। स्वागत है बौद्धाचार्य जी।
धन्यवाद आपका भी भाई हेमंत। ये जो समाचार है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का, बड़ा विचलित करने वाला। इस देश में नैतिकता नाम की चीज़ का तो खात्मा हो चुका। इस देश में एक लिहाजदारी जो होती थी उसका खात्मा हो चुका। अब तो लोगों को प्रताड़ित करने के, अपमानित करने के, तिरस्कृत करने के, अपने अत्याचारों का शिकार बनाने के बहाने ढूंढे जाते हैं और वो जो बहाने हैं उनका कोई औचित्य नहीं होता। जो एक मुसलमान अध्यापक है BHU में संस्कृत पढ़ाने के लिए उसको नियुक्त किया गया। अब आपको पता है नियुक्ति को इतनी आसानी से तो होती नहीं है। इतनी हम लोगों के लिए, माइनॉरिटी लोगों के लिए, बैकवर्डों के लिए, शेड्यूल कास्टों के लिए, आदिवासियों के लिए जब कोई नौकरी मिलती है उसको बहुत जगह छाना जाता है, बहुत जगह छाना जाता है। कहीं इंटरव्यू के नाम पर रोकने के षड्यंत्र होते हैं, कहीं जब पेपर जचने जाता है तो उसकी जाति पता की जाती है कि किस जाति का है, उसको जाति का आधार पर रोकने का। तो अगर वो प्रोफेसर फिरोज खान उस पोस्ट पर पहुंचे हैं तो बहुत सारी मर्यादाएं पार करके, बहुत सारी रुकावटें लांघ कर वहां पर पहुंचे हैं। अब पहले तो वहां पहुंच गए, ये सबसे बड़ी उनकी उपलब्धि। अब तुम यहाँ आ गए हो तो देखते हैं हमें कैसे पढ़ाओगे। तो उन्होंने गुंडागर्दी शुरू कर दी कि हम इस आदमी से पढ़ेंगे नहीं, और उन्होंने वहां उसके विरोध में क्लास के बाहर हवन भी किया, और वो सारे लड़के बहिष्कार करके क्लास के बाहर लामबंद हो गए, क्लास में नहीं गए। ये बड़ी अपमान की पराकाष्ठा। इस देश में संस्कृत भाषा की जब बात करते हैं तो ये अकेला प्रोफेसर साहब का प्रकरण नहीं है BHU का, और भी बहुत सारे प्रकरण इससे जुड़े हुए हैं। बाबा साहेब Dr ambedkar संस्कृत पढ़ना चाहते थे, उनके अध्यापक ने 10वीं कक्षा में उनको साफ मना कर दिया कि तुम क्या करोगे संस्कृत पढ़कर, ये तुम्हारे काम की नहीं है। बाबा साहेब Dr ambedkar को थोड़ी सी उम्र में ये ज्ञान हो गया था कि हमारी दुर्दशा का कारण इनके धर्म ग्रंथों में है और धर्म ग्रंथ संस्कृत भाषा में है, इसलिए आओ संस्कृत भाषा सीखी जाए और हम अपनी बदहाली के कारणों को जानें। ये इस वजह से बचपन से 10वीं कक्षा से उनके बाबा साहेब Dr ambedkar के मन में संस्कृत पढ़ने की लालसा थी, एक तड़प थी, एक जुनून था। मगर बाबा साहेब Dr ambedkar को इन तथाकथित धर्म मार्तंड लोगों ने, जो अपने आप को धर्म का सबसे बड़ा पुरोहित मानते हैं, धर्म का सबसे बड़ा विद्वान मानते हैं, धर्म का सबसे बड़ा पदाधिकारी मानते हैं, उन्होंने इतना बड़ा अधर्म का काम किया कि एक ज्ञान पिपासु छात्र को ज्ञान से वंचित करने का षड्यंत्र रचा। बाबा साहेब Dr ambedkar जब तक भारत में रहे वो संस्कृत पढ़ने से वंचित रहे, मगर जो ही बाबा साहेब Dr ambedkar इस देश की सीमाएं लांघकर विद्या अध्ययन के लिए अमेरिका गए, अमेरिका से फिर लंदन आए और लंदन से फिर जर्मनी गए। जर्मन गए वो इसी काम से थे कि वहां मैं संस्कृत सीखूं। वहां बाबा साहेब Dr ambedkar ने संस्कृत भाषा का बेसिक ज्ञान अर्जित किया और बाद में भारतवर्ष में आकर भी बहुत सारा उन्होंने संस्कृत का अध्ययन किया। वो हमने जो किताब लिखी है बाबा साहेब और Dr ambedkar, संस्कृत और बाबा साहेब Dr ambedkar, उसमें विस्तार से आया है। ये आखिर चाहते क्या हैं? ये संस्कृत भाषा वास्तव में संस्कार की हुई भाषा जिस पर ये गर्व करते हैं ना, ये इनकी भाषा नहीं है। ये इसकी लिपि को क्या कहते हैं? इसकी लिपि को कहते हैं देवनागरी। अरे महाराष्ट्र में सरकार की एक संस्था है, उसका नाम है नागरी प्रचारणी सभा। तुम देव क्यों लगाते हो? देव इसलिए लगाते हैं, देव का मतलब ब्राह्मण होता है। ये अपना पेटेंट समझते हैं। इसी कुत्सित भावना का शिकार बनके इन्होंने प्रोफेसर फिरोज खान से संस्कृत पढ़ने का बहिष्कार किया। हम बता ये रहे हैं कि जहां तक भी आप चलेंगे संस्कृत को लेकर, एक Buddha से पहले संस्कृत नहीं थी। ये एक प्रचार करते हैं कि संस्कृत भाषा बड़ी प्राचीन है, Buddha से पहले संस्कृत भाषा नहीं थी। ध्यान से सुन लो बच्चों, Buddha से पहले जो भाषा थी, जिस भाषा में वेद मिलते हैं वो भाषा है छांदस, वो संस्कृत नहीं है। संस्कृत तो जो बाद में जन भाषा थी और अपने प्रचलन में आने के कारण जो मजती चली गई वो थी प्राकृत भाषा और पाली भाषा। इन दोनों भाषा को उन्होंने मरम्मत करके, संस्कार करके, रिपेयर करके, सजा के, संवार के और अपना व्याकरण उस पर लाद के इन्होंने संस्कृत भाषा बनाई है। संस्कृत भाषा मौर्य काल के पतन के बहुत बाद की भाषा और वो इस षड्यंत्रों से खड़ी की गई भाषा, इसे संस्कृत को आज बौद्ध धर्म के विरोध में इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि वो लोग भूल रहे हैं कि संस्कृत भाषा में जितना इनका वैदिक साहित्य है, जितना इनका प्रतिक्रियावादी प्रतिक्रांतिवादियों का साहित्य है, उससे 10 गुना अधिक साहित्य संस्कृत भाषा में महायानी बौद्ध धर्म का है। ये कितनी आश्चर्यजनक बात है। आप देखेंगे कि महायानी ग्रंथ सबसे पहला कौन सा आया? पूज्य भंते आचार्य अश्वघोष, जो कनिष्का के राजपुरोहित भी थे और जो उन्होंने चौथी संगीति कुंडल वन में की थी श्रीनगर में, उसके वो जो संगीति थी उस संगीतिकार थे। इतने बड़े वो बौद्ध भिक्खु थे और बौद्ध धर्म का प्रचार करने में उन्होंने संगीत का भी सहारा लिया। उन्होंने नए नए सुर बनाए, उन्होंने नए नए वाद्य यंत्र बनाए, इतने प्रतिभाशाली। मगर उन्होंने जो ग्रंथ लिखा Buddha चरित, देख लो जाकर के, उसमें जो Buddha चरित्र लिखा उस ग्रंथ का पहला शब्द ही बकवास। क्या? वो इक्ष्वाकु। और कहां से आ गया इक्ष्वाकु? Buddha को इक्ष्वाकु वंश का बता रहे हैं। इक्ष्वाकु शब्द Buddha के समय की पाली भाषा में लिखा ही नहीं जा सकता, वो वर्णमाला ही नहीं है। तो ये षड्यंत्रों की भाषा। एक बात और मैं बता दूं लग गया तो हम संस्कृत भाषा के विरोधी नहीं हैं। संस्कृत भाषा में जो साहित्य लिखा गया वो जन कल्याणकारी नहीं है। मनुस्मृति की जितनी भी धाराएं हैं वो मानव विरोधी हैं। ये बड़े गर्व से संस्कृत भाषा की जब बात करते हैं उसकी मनुस्मृति की, तो उसमें से वो सूत्र बताते हैं जो उनके पक्ष के हैं, और जो सूत्र उसको बदनाम करने वाले हैं, मानव जाति के विरोध में हैं, जन कल्याण की भावना के विरोध में हैं, अब ये उनको बदलने में लगे हैं। जैसे रामायण में एक दोहा है, चौपाई है, उसकी दो लाइनें हैं, ढोल ढोर गंवार पशु अरु नारी, ये सब ताड़न के अधिकारी। अब ये नए ग्रंथों में क्या कर रहे हैं, वो ताड़न का तारन कर दिया। ताड़न का मतलब होता है प्रताड़ित करना, सजा देना, उत्पीड़ित करना, और तारना का मतलब होता है उद्धार करना। अरे अगर तुम्हारी ये भाषा इतनी कल्याणकारी थी तो इसमें परिवर्तन की कहां से जरूरत आ गई? इसका मतलब यह है कि परिवर्तन आप इसलिए कर रहे हैं कि आपने उस भाषा को बदनाम करने लायक उसमें इतनी सारी चीजें उड़ेल दी। भाषा एक बर्तन की तरह होता है, एक कप है, आप इसमें चाय भी पी सकते हैं, आप इसमें जहर भी पी सकते हैं, बिल्कुल ऐसे ही है। तुम कितने ही अपने, अब देखिए ना क्या कहते हैं, ये दोहा नारी के विरोध में नहीं है, नारी को ताड़न की बात करते हैं, पर एक बात हमारी समझ में नहीं आती, व्यवहार में कहा क्या है ये बताइए। व्यवहार में नारी आज भी प्रताड़ित होती है, आज भी अपमानित होती है, आज भी वो जलाकर मारी जाती है। मनुस्मृति का विधान ये सारा का सारा जो जाति के आधार पर आतंक फैला हुआ है, मॉब लिंचिंग फैली हुई है, सब तरफ देखो अत्याचार है, हत्याचार है। इसमें कहीं ना कहीं हमारे धर्म ग्रंथ जिम्मेदार हैं। आज हमें ये समझना चाहिए कि यदि आपको भाषा को बढ़ाना है तो उसको सबकी भाषा बनाना होगा। किसी एक जाति की भाषा बनाने का अगर षड्यंत्र रचोगे तो भाषा अपने समय से पहले ही दम तोड़ देगी। इसलिए आपको ना केवल डॉक्टर फिरोज खान का अपितु किसी भी जाति और किसी भी धर्म के व्यक्ति का भाषा के पठन पाठन पर कोई प्रतिबंध आप लगाते हैं तो आपका सारा अभियान जन विरोधी है। हम डॉक्टर फिरोज खान के साथ हैं। उनकी भावनाएं आहत हुई, उससे अधिक भावनाएं हमारी आहत हुई, क्योंकि जिस तरीके का प्रचार किया जाता है मुसलमानों के बारे में मैं अच्छी तरह जानता हूं। मेरी जो तालीम हुई है वो अजमेरी गेट के Anglo Arabic higher secondary school में हुई है। वहाँ सारे टीचर मुसलमान थे, वहाँ मस्जिद भी है, वहाँ पर पीछे कब्रिस्तान भी है, बड़ा ऐतिहासिक वो स्कूल है, उसकी बिल्डिंग भी वही लाल किला और जामा मस्जिद की शैली में है। वहाँ रोज प्रेयर भी होती थी, मगर हमने 8वीं से लेकर 11वीं तक वहाँ पढ़े। एक दिन हमें यह एहसास नहीं हुआ कि हम मुसलमानों के स्कूल में पढ़ रहे हैं। और जब हम कॉलेज में गए और वहाँ के दूसरे नॉन मुस्लिम टीचर्स का, प्रोफेसर्स का व्यवहार देखा तो हमें अपने मुसलमान जो टीचर थे उन पर बड़ा गर्व हुआ। कितने व्यवहार कुशल थे, कितने करुणा मूर्ति थे, कितने शीलवान थे, और जितना हमने वहां से सीखा वो हमारे जीवन की सबसे बड़ी दौलत है। मैंने संस्कृत पढ़ी, किससे पढ़ी? मुसलमान टीचर से पढ़ी। मैंने हिंदी भाषा पढ़ी, किससे पढ़ी? मुसलमान टीचर से पढ़ी। फजल आलम साहेब जो बाद में वहां प्रिंसिपल भी हुए, इतने बेहतरीन विद्वान थे इन दोनों भाषाओं के, उनका शब्दों में वर्णन नहीं हो सकता। तो साथियों, ये जो आप अगर धर्म की जाति की बेड़ियां भाषाओं को पहनाओगे तो इससे भाषा का कल्याण नहीं होगा, भाषा अकाल मृत्यु को प्राप्त होगी। इसलिए BHU की इस घटना से सबक लो और सुधर जाओ, संभल जाओ, नहीं तो आने वाला समय हमारी संस्कृति को लील जाएगा। हमारी
बौद्धाचार्य जी, मैं बताना चाहूँगा कि वहाँ के जो विद्यार्थी हैं उनका ये कहना है कि हमें जो संस्कृत पढ़नी है वो आर्य से पढ़नी है, अनार्य लोगों से नहीं पढ़नी है। उस पर वो धरना देना है, इस पे क्या कहना है?
नहीं, अब ये तो पागलपने की हरकत है, इसको तो पागलपना ही कहा जाएगा। तुम्हें संस्कृत आर्यों से पढ़नी है, मगर पेन जो है ना वो आर्यों का इस्तेमाल करना है, चश्मा आर्यों का इस्तेमाल करना है, मोबाइल आर्यों का इस्तेमाल करना है, जहाज आर्यों का बनाया हुआ इस्तेमाल करना है, ट्रेन आर्यों की बनाई हुई इस्तेमाल करनी है। क्या मजाक है ये। मैंने बताया ना, अगर आपने किसी को प्रताड़ित करना है उसका ये बहाना है। आप कहिए भाई तेरा क्या नाम है, कि मेरा नाम तो सूरज लाल है। मारते मुंह पे थप्पड़, कहते हैं अगर तू सूरज लाल नहीं होता तो मेरा क्या बिगाड़ लेता, तो तू कौन, मैं खावा ही खा। तो इनके जो ये झगड़े हैं मुसलमानों को प्रताड़ित करने के लिए, मुसलमानों को उनका दिल दिखाने के लिए, उनको जलील करने के लिए ये नए नए बहाने निकाल के लाते हैं। असलियत ये है, भारतवर्ष के जो प्राण हैं वो धर्मनिरपेक्षता में बसते हैं। आज संविधान को जो धता बताया जा रहा है, आज इस देश में जो BHU में ये भाषा के नाम पर जो अभद्रता का नंगा नाच हुआ है, जो मॉब लिंचिंग हो रहा है, और जितने भी काम सरकार द्वारा हो रहे हैं वो इसलिए हो रहे हैं कि इन्होंने अपना इलेक्शन जीतना सीख लिया है। नहीं तो क्या होता है, कोई भी सरकार हो इलेक्शन जीतने के लिए बड़े कल्याणकारी काम करती है, मगर ये उल्टे काम कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इन्हें पता है हमने दोबारा से इलेक्शन में जीत के आने की व्यवस्था कर रखी है। तो साथियों, जब तक ये व्यवस्था बनी रहेगी तब तक इस देश में अत्याचारों की आंधी चलती रहेगी, वो रुकने वाली नहीं है। तो आज आओ हम एक बार फिर याद करें, संविधान में, संविधान के प्रियम्बल में अपना विश्वास व्यक्त करें। अभी 26 नवंबर आने वाला है, संविधान दिवस आने वाला है। इससे अच्छा अवसर अपने संविधान को याद करने का कोई हो नहीं सकता। इस देश के प्रत्येक व्यक्ति को राष्ट्र के संबंध में पहले सोचना है, धर्म के संबंध में सोचे या ना सोचे, हमें पहले भी राष्ट्र के बारे में और अंत भी राष्ट्र के बारे में सोचना है। राष्ट्र बचेगा तो हम बचेंगे, नहीं तो हम सबका अंत निश्चित है। धन्यवाद। जय भीम, नमो बुद्धस, जय संविधान।
बहुत बहुत साधुवाद बौद्धाचार्य जी का। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कही कि इस देश में रहने वाले सभी भारतीय समान हैं और किसी को भी जाति, धर्म और भाषा के आधार पर नहीं बांटना चाहिए। अगर ये वीडियो की जानकारी अच्छी लगती है, वीडियो को इसको शेयर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, अपने अमूल्य कमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए। जय भीम, जय भारत।